आज हम लोग देखते हैं कि हमारे देश में विशेष रूप से खेती किसानी करने वालों की संख्या बड़ी है और आज हम स्टार्टअप्स देखें तो अराउंड 40% स्टार्टअप्स ये फार्म सेक्टर में आ रहे हैं, लेकिन उतनी तेजी से फार्म सेक्टर में हम स्किल नहीं दे पा रहे हैं। वहां पर हमको स्किलिंग करना होगा, क्योंकि धीरे-धीरे हमारा जो कृषि का क्षेत्र है इसमें हम लोग अनस्किल्ड इस प्रकार के मानव संसाधन के भरोसे इस क्षेत्र को हम गति नहीं दे सकते। इसको अगर गति देनी है तो इसमें आधुनिकता लानी पड़ेगी, इसमें भी कौशल्य देना पड़ेगा। और हम लोग क्या कर रहे हैं, हमारा जो पुराना किसान था वो वैज्ञानिक था, उसको ये पता होता था कि मैं क्या कर रहा हूं। धीरे-धीरे हमने उसकी वैज्ञानिकता खत्म की और उसको एक रिचुअल के रूप में, प्रोसेस के रूप में उसको हम लोगों ने डेवलप किया और उसके कारण आज एक बहुत बड़ा संकट खेती किसानी पर दिखाई पड़ता है। लेकिन इसको दूर किया जा सकता है अगर हम उस क्षेत्र में भी कौशल लाए, उस क्षेत्र में विकास लाए, उसमें हम टेक्नोलॉजी लाए। आज हम लोगों ने महाराष्ट्र में कई प्रोग्राम शुरू किए हैं जिसमें वर्ल्ड बैंक के साथ हम लोग एक कार्यक्रम करते हैं। 10,000 गांवों में हम लोग एग्री बिजनेस सोसाइटीज तैयार कर रहे हैं। वहां की जो मल्टीपर्पज सोसाइटीज है उन सोसाइटीज को स्किल्स देकर, उनको फाइनेंस देकर, उनको टेक्नोलॉजी देकर, उनको एक प्रकार से एग्री बिजनेस सोसाइटी में परिवर्तित करके किसानों का मार्केट किसानों के हाथ में देना, इस प्रकार की व्यवस्था वहां खड़ी करने का प्रयास हम लोग कर रहे हैं। मुझे ऐसा लगता है कि ये जो सारे प्रयास है, इन प्रयासों में आज हमारा कॉर्पोरेट सेक्टर और हमारे एनजीओज, इनकी एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है। मैं हमेशा कहता हूं, जिस समय हमने विलेज सोशल ट्रांसफॉर्मेशन शुरू किया उस समय मैंने कहा था कि सरकार की स्कीमें तो चलती है और कई सालों से चलती है, लेकिन सरकार की काम करने की एक गति भी होती है और सरकार की अपनी व्यवस्था भी होती है। सरकार एक हाथी जैसे है, ये हाथी जल्दी बैठता नहीं है और बैठा तो उठता नहीं है। इसलिए ये जो गैप्स होती है, इन गैप्स को हम कैसे भरें, एक फ्लेक्सिबिलिटी जो चाहिए उसको हम कैसे भरें। और इसलिए जब विलेज सोशल ट्रांसफॉर्मेशन हमने शुरू किया तो हमने एनजीओज को कहा कि आपके पास टेक्नोलॉजी है, आपके पास नो how है, आपके पास फ्लेक्सिबिलिटी है, हमारे पास स्केल है, हमारे पास पैसा भी है, लेकिन ये जो एक गैप है उस गैप को आपके टेक्नोलॉजी के माध्यम से और आपके ब्रिज फंडिंग के माध्यम से आप भरिए, तो हम लोग ये सारे जो सोशल ट्रांसफॉर्मेशन के मायने हैं उसको बदल सकते हैं, लोगों को हेल्थ केयर हो, लोगों को शिक्षा हो, लोगों का हाउसिंग हो, लोगों का ट्रेनिंग हो, लोगों का जॉब क्रिएशन हो, ये सारी चीजों में जब सरकार और एनजीओज और कॉर्पोरेट सेक्टर ये साथ में आते हैं तो एक ऐसा कॉम्बिनेशन बनता है कि जिसमें स्केल के साथ प्रोफेशनलिज्म आता है, जिसमें पैसे के साथ अकाउंटेबिलिटी आती है और इसके कारण एक बड़ा परिवर्तन हम सब लोग मिलकर कर सकते हैं, वो हमने करके भी दिखाया है। तो मुझे लगता है कि आज जब हम लोग कॉर्पोरेट्स का, सीएसआर का रोल और एनजीओज का रोल इसके बारे में बात कर रहे हैं, तो मुझे लगता है कि ये जो छोटी-छोटी गैप्स है इसको भरने का काम करना पड़ेगा।